What's up guys, welcome back to my channel, this is Rickky Thakur. तो चलिए बात कर लेते हैं दो ऐसी मूवीज़ की जो एक ही टॉपिक पे बनी हैं और दोनों बिल्कुल आसपास एक ही दिन के फासले पे रिलीज़ हुई हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ फिल्म bhuj की, जिसमें अजय देवगन है और लंबी चौड़ी स्टार कास्ट है, और दूसरी फिल्म shershah की, जिसमें सिद्धार्थ मल्होत्रा है और कायरा आडवाणी है, जिसमें स्टार कास्ट के नाम पे सिर्फ कायरा और सिद्धार्थ है। और दूसरी तरफ bhuj में कलाकारों की भीड़ लगी हुई है। यहाँ पे अजय देवगन, सोनाक्षी सिन्हा, संजय दत्त और नोरा फतेही, बहुत से कलाकार हैं जो कि फिल्म का हैवी बजट भी दिखाते हैं और फिल्म को ऐसा दिखा रहे हैं कि बहुत ही बड़ी फिल्म है। और दोनों फिल्मों में कंपैरिजन क्या है, कौन सी फिल्म आपको देखनी चाहिए या फिर कौन सी नहीं देखनी चाहिए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं bhuj की। bhuj कल ही रिलीज़ हुई है। bhuj देखने के लिए मैं बहुत ही ज़्यादा उत्साहित था। bhuj का trailer बहुत ही ज़्यादा शानदार लगा था मुझे, और जिस तरीके से मैंने बोला था उस टाइम भी कि bhuj का trailer बहुत लंबा है, थोड़ा कंफ्यूज भी कर रहा है, लेकिन अजय देवगन के लिए ये फिल्म मैं देखूंगा ज़रूर। तो मैंने वो रिस्क ले लिया और bhuj को देख डाला। bhuj देखने के बाद मुझे क्या महसूस हुआ वो मैं आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ कि bhuj एक ऐसी कंफ्यूज स्टोरी है जिसका सर पैर ही नहीं है। bhuj में जिस तरीके से सभी के करेक्टर बिल्डअप किए गए हैं, वो करेक्टर बहुत ही गंदे तरीके से बिल्डअप किए गए हैं। फिल्म में कहानी का सर पैर ना होने की वजह से कौन सा करेक्टर क्या कर रहा है पता ही नहीं चलता। फिल्म में सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि डायरेक्टर को पता भी नहीं है कि कौन से करेक्टर को कहाँ स्टैब्लिश करना है। दूसरी तरफ अगर shershah की बात की जाए तो shershah एक बंधी हुई स्टोरी है जिसमें एक हीरोगिरी नहीं दिखाई गई है, जिसमें एक कहानी पे फोकस किया गया है। कहानी में shershah का करेक्टर भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, सिद्धांत मल्होत्रा का करेक्टर बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से बिल्डअप किया है, और इसके साथ साथ बाकी जो सपोर्टिंग करेक्टर है उन्होंने भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे और उम्दा काम किया है। हालांकि सभी जितने करेक्टर है shershah में, सभी का जो स्पेस टाइम है, स्क्रीन टाइम है, बहुत अच्छे से मैनेज किया गया है। दूसरी तरफ bhuj की बात करें तो bhuj में सबसे बड़ी कमी क्या है, करेक्टर बिल्डअप ही नहीं किए किसी भी करेक्टर को। आप मतलब ऐसा लग रहा है कि हम सुपर हीरो वाली फिल्म देख रहे हैं। आप समझ सकते हैं कि जहां संजय दत्त एक ऐसे इंसान के रूप में दिखाए हैं कि वो पाकिस्तानी फ़ौज जो डेढ़ सौ दो सौ बंदा होता है, अकेले ही एक छुरा लेकर भाग जाते हैं उनसे लड़ने के लिए। तो ऐसा इलॉजिकल काम उन्होंने दिखाया है डायरेक्टर साहब ने। और कुछ सीन्स तो ऐसे हैं, वी एक्स, वी एफ एक्स जो हैं इतने गंदे हैं कि आपको लगेगा अरे यार मतलब आप क्यों, इससे बेटर तो आप कोई कार्टून मूवी देख लेते तो ज़्यादा बेटर था। तो मुझे लगता है कि Bhuj और shershah दोनों में कंपैरिजन करना बहुत गलत बात होगी, क्योंकि shershah एक छोटे बजट की मूवी थी, उसने जिस तरीके से अपना स्टोरी और जिस तरीके से अपनी कहानी को आगे बढ़ाया है, इवन गाने बड़े प्यारे रखे हैं shershah में, और दूसरी तरफ मेगा बजट bhuj एक ऐसी दिक्कत वाली फिल्म है जिसको देखने के बाद ऐसा लगेगा कि आपके कानों के अंदर कुछ ऐसा चला गया है कि आपने क्यों ये मूवी क्यों देख ली। तो मैं आपको दोनों मूवीज़ में से रेकमेंड करूंगा कि आप shershah देखिए, और 15 अगस्त आ रही है, सिनेमाघरों में भी कहीं-कहीं खुले हुए हैं, वहाँ पे जाके आप shershah को एंजॉय कीजिए। Bhuj को अगर आपने एंजॉय करने का सोचा तो भाई आप अपने रिस्क पे जाइए। अगर आपने दोनों ही मूवी देख ली हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, और अगर आपको shershah पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, और bhuj आपको नहीं पसंद आई है तो कमेंट बॉक्स में आपको बताना पड़ेगा कि आपने क्या पसंद नहीं किया। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आप जाइए bhuj और shershah को एंजॉय कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you, thank you very much.